कि वेरी गुड इवनिंग ओल आफ यू मेरा नाम आशी श्राथी वाइफाई स्टेडी टू पर आप सब एक अर्दिक अभी नंदन करता हूं साथ क्यों आज के सेशन में कुछ में प्रॉपिट एंड लोस के वह कुश्चन कराने वाला हूँ जो आपके अरभी एंटीपीजी बहुत बहुत जबर्दस क्यों पूछे गए हैं हो सकता है कि ऐसे सवाल cbt2 में भी आपसे पूछा जाए तो सबसे पहले तो आप सभी दोस्ट इस सेशन को बागी साथियों के साथ सियर करेंगे जिन बच्चों का cbt2 का एक्जाम है बहुत जबर्दस क्लास होगी कुछ अन आप चोविंड कर सकते हो इकनिक फीचर में आपको अलग से क्या मिलेगा प्राइटीन डाउट स्वल्विंग प्राइटीन लाइम क्लासिस यह आप लोगों के लिए टेस्ट्रीज है से स्पिरेंट के लिए तो एससी वाले बच्चे इस प्रीवाले टेस्ट्रीज को जरू अपनी सभी डाउट्स को क्लियर कर सकते हो लाइफ सेशन के बीच में एससी केटिगरी में सब्सक्रिप्चन लोगे तो चोबीस बारा और छे महिने का आप ले सकते हो रेफरल कोड में आपको यूज करना होगा एराटी टेन जिस्ते आपको दस परसेंट का ओप मिलेगा सा क्लास होती है दोपैर के एक बज़े होती है Monday to Saturday और कल होगा इसमें प्रेक्टिस सेट नमबर 44 वाइफाइट सडी स्टूडियो पर सुबह के 11 बज़े क्लास होती है Monday to Saturday जिसमें SSC CGL Foundation बैस चल रहा है और कल इस बैस में हम लोग डिसकाउंट पार्ट नमबर 4 करने वाले है अनकेडवी लर्दार एप पर मेरी प्रोफाइल आशीच कुमार के नाम से आप लोगों को मिलेगी special class हमारी जो हती है वो तीन बज़े होती है तो कल आपको तीन बज़े special class भी जोइन करनी है so जिन सवालों के मैं बात कर रहा है कुछ questions है पहला सवाल perfect and loss का question है एक बर ध्यान से आप लोगा इस सवाल को पड़ोब पहले तेखी गाइस कुश्चन पर बहुत सारे बच्चों को बहुत जादा कन्फिजन होता है तो सारे कन्फिजन दूर हो जाएगा अगर इस सावाल को ध्यान से सीख लेगा आप लोग एक्स एक व्यक्ति है जिसका नाम एक्स दे रहा है ठीक है ना एक कार को डेड़ लाग रुप ली पर एक्स को बीच दिया वाई ने फिर से से को बीच दिया डोपर fertकोष पर लोगों पर तो पूरे देन में एक्ष के लिए सुमर्ग लाःभ यहानी आप लोग को बतानाहएय कि पूरी कहानी में एक्स को म्यक्ष को databases है अब द्यान से समझेदा को है को है अब हमने यह माना कि 100 रूपे की कोई गाड़ी है सू रूपे की कोई वस्तू है से जिसको एक्स वाई को बेजता है फाट पर्सेंट प्रॉफिट के साथ तो यादि की वाई को कितने में बेचे क्लियर है फिर इसके बाद क्या करता है वाई इस वस्तू को एक्स को एक्स को बेच देता है और कितने में बेचता है दो परतिशत के लोस्ट पर बेचता है तो अब 105 का दो परसेंट आपको निकालना पड़ेगा जो की होगा होगा 2.10 जो कि कितना होगा बेटा 2.10 यानि कि अब एक वस्तू कितने की बढ़ी है भाई 105 मेंसे 2.10 माइनस करेंगे तो एक वस्तू पड़ेगी 102.90 तो अब आप से पूस्ता है कि एक को कितना प्रॉफिट हुआ कितना लास लोस हुआ देखो एक पहले वाले केस में सो की वस्तू 105 में बेच रहा है तो यहां पर एक वपांच का प्रॉफिट बात में समझना है यानि कि ओवार ओल प्रॉफिट एंड लॉस और एक्स की मैं पहले तो सो की वस्तू एक जो है य को 105 में बेच रहे तो प्लस पांच का प्रॉफिट हो रहा है अब उसके बाद देखो उसके बाद एक्स जो है जो सो रुपे की वस्तू थी भाई एक्स के लिए तो सो रुपे की थी वस्तू अब एक सो रुपे की वस्तू के वस्तू के सो बाद में x कितने में खरीता है 102.9 में खरीता है रूपे एक 102.9 रूपे पेमेंट करंगा तो मेरा तो लोस वहां न जितना वे समझे तो इनकल या पर लोस कितना हुआ 2.9 ने ऑवरोल मुझे दान यहां पर-फ्रॉपीट यही आपको यहां पर ओवरॉल प्रॉफिट आ रहे तो यहीं कि डारेक्ट आप इस वैल्यू को भी ओवरॉल प्रॉफिट कह सकते हो समझ में आगे बात पर जितना यहां पर लोगा यानि कि 105 में से जितना भी कम होगा वही आपका लोगा एक्स का ओल राइट है अगर यह बा हमने क्या ली ठीजी है और यह सो यूनिट कि लो कितनी है वेटा आपकी इस यूनिट के वैलू कितनी है जाए ah कि शोड़िय के यूनिट की वैल वेवलेव लोगी टूट बंधरह सो यानि कि कितना प्रॉफिट हो जाएगा 21 की पंद्रा में गुणा करूँगा तो दो जिरो तो जोंकी तो आ जाएगी आपकी पंद्रा एक बच जाएगा पंद्रा तो नहीं तीस और एक 31 और एक अंग के बाद के साथ अगर आप जाओगे तो निश्चित तोर पर ऐसा सवाल कर पाऊगे अगला सवाल को पढ़ लो आप इत्मिनान से क्योंकि आप जब तक सवाल पढ़के यह नहीं समझोगे कि सवाल पे पूछ रहा क्या है तो कुश्चिन कर नहीं पाऊगे ठीक है ना बस आपको हो वाल है कि कि ऑस दो उस विक्र है मुल्या के आधे पर साटे बारा पर्शन्ट की साढ़े होती है को अगर हानी हो रहे है हानी हो या प्रॉफीट हो हमेशा प्र ₹ पर होता है यहां पर आएगा आपका इनिश्यल सेलिंग प्राइस सवाल में कहारा है कि किसी वस्तू को इक निश्चित मुल्य पर बेचने पर किसी वस्तू को एक निश्चित मुल्य पर बेचने पर प्र וाफियट होता है और जिस निश्चित मोल्य पर gio निश्चित मुल्य है उसके हाधे-पर बेच valley तो साड़े बारा पर्षेंट का लोस होता है यानि कि यहां पर कोई निश्चित मुल्य रहा होगा अगर इसके आधे पर बेच हुआ तो साड़े बारा पर्षेंट का लोस इनिश्यल सेलिंग्राइज हमने चोदा माना चोदा का आदा साथ पर बेच रहे थे तो कितने का प्रॉफिट हो रहा था तो देखो आठ की वस्तु को चोदा पर बेचा जा रहा था तो यहां से हम लोग प्रॉफिट पर सेंटेज निकाल लेंगे और गुणा दो से तीन बर जाएगा दो से आपका चार बर जाएगा और चार से आपका पच्चीज बर जाएगा यानिकि कि अवरोल कितने प्रॉफिट होगा निश्चित मुन लेवर वेचने पर 75 पर पिशित का यह भी बहुत अच्छा सवाल जो आपके CBT1 में पूछा गया है इसलिए म सवाल भी आपको तखलीप दे सकता है एक्जाम में इसलिए मैं इसको भी आप लोगों को अलग से करा रहा हूं यह तीनों ही कुछ डिफरेंट टाइप के कुश्चन से जो आपको परिशान कर सकते हैं आप पस सकते हैं उन्हें कुश्चन में तो इस सवाल वो भी एक पर आ आठ सही एकवट्टीन परषेंट की यहनी पर बेजता है पूरे लेन देन में पच्चिस रुपे का प्रोफिट कमाता है वही दूसरा केस क्या अदे रखा अगर मैस को आठ सही पर्षेंट की हानी पर और कुर्सी को फाड़े-बारा परशेंट की लाब पर बेजता है तो ने लाव होता है नहीं प्रॉफिट होता है तो मेज का रह्म अप लोगों को निकाल कर बताना है ठीक है इसा बात समझ में आ गी है बात कलीए की नहीं हुई है आप मुझे बताए तो मेज का क्रह यह माल ले तहो कि मैं एक्स पर है अधसी का यह माल ले तो अगर मेज का क्रेम उल्ले एक्स है और एक्स की वस्तु को यहां पर निकल कर आएगा आपका 25 एक्स बटे दो परसेंट यहां पर आएगा 25 एक्स बटे दो परसेंट और कुरसी को तो आठ सही एक बटे तीन परसेंट की हनीपर बेचेगा यानि कि आठ सही एक बटे तीन परसेंट केतना होता है 25 बटे तीन यानि कि यह भी के आपकी 25 एक्स डिवाइड बाई थरी परतिशत और ओवर ओल पच्छिस रुपे का प्रोफिट होता है यह तो आपकी इक्वेशन नंबर एक बन गई है इसको थोड़ा सब्सिंप्लिफाई करूँगा इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हो गर इस परसेंटेज को अटा दू तो मैं यहां पर लिख दूँआ 25 एक्स डिवाइड बाई टू और माइनस को 25 वाई डिवाइड बाई थरी और एकवल तो आपका निक आपका निकल कर आएगा 3X माइनस 2Y और एकवल तो 600 रूपीज यह आपकी इक्वेशन नंबर एक बन चुकी है ठीक है ना इक्वेशन नंबर आपकी एक बन चुकी है अब दूसरी एक्वेशन में यहां से बनाऊगा आप कह रहा है कि अगर दूसरे वाले केस में अगर बेचे कुरसी को कुरसी को अगर प्रॉफिट पर बेचे तो यह आएगा आपका साड़े बारा पर्षेंट तो आएगा आपका 25Y डिवाइड़ बाई टू परसेंटेज तो इस केस में नो प्रॉफिट नो लोस होता है तो यहां से निकल कर आएगा माइनस 25X डिवाइड़ बाई 3 परसेंटेज की वैलू 1 अपॉन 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 रख रहा हूं और प्लस 25 अपॉन वाई डिवाइड बाई टू इकवल टू जीरो अगर वन अपॉन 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 रखूं और तो को इस तरफ ले जाऊंगो राइट हैंड साइड तो जीरो ही बनेगा तो यहां तो यहां पर भी अगर मैं 25 से डिवैड कर तो इसको ऐसे लिख सकता हो कि माइनस 2y और प्लस का 3y और इकवल टू जीरो यह आपकी एक्वेशन नमबर दो बन गई अपने को इन दोनों एक्वेशन को मैं सॉल करूँगा और xy की वैलू निकाल दूँगा तो यहां पर निक दोनों एक्वेशन को हम लोग सॉल करेंगे उपर वाली में 2 से बुणा नीचे वाली में 3 से बुणा और दोनों एक्वेशन को जोड़ दूँगा पहली और दूसरी को ठीक है ना तो इससे आपका यह गटेगा माइनस का 4y और प्लस का 9y और एकवल टू कितना आजाएगा आपका बारस तो निकल कर आजाएगा और यानिकी वाई बराबर आपका जो निकल कर आएगा बेटा यह वाई बराबर कितना निकल कर आएगा पांदुनी 10,520,240 रूपे और वाई क्या है आपका एक कुरसी का क्रेम उल्ले यह तो आपका 240 आ चुका आप यहां से x की वैल निकल लोगा माइनस का 2x एकवल 2 और यह आएगा माइनस का 3 इंटू 240 ओल्राइट इस माइनस से माइनस कटेगा इस 2 से 120 पर कटेगा यानिकी x की जो वैलू निकल कर आएगी 360 रूपे निकल कर आजाएगी आपकी यह बात भी आप सभी को समझ में आ गई होगी तो इसका मत को आपको डारेक्ट इस तरीके से ही करना है उमीद करतो कि आपको अच्छे से समझ में आ गया हुगा ठीक है चलिए तीन कोश्चन ते थोड़े से डिफरेंट टाइम के मुझे लगे और यह भी लगा कि सवाल दुबारा भी आप लोगों से पूछे जा सकते है इसलिए मैं करोगे तो आपको 10% का extra off मिल जाए तो साथ योग कोईंस को भी redeem करना आप लोग मत बूलिएगा मेरा भी बैच आ रहा है 27 जनवरी से शाम को 6 बजे से 8 बच तक किलास होगी और यह बैच आपका SSC, CGL और CHSL के लिए आ रहा है आपको डेट कंटेंट, कॉंसेप्ट, क्लिया जोड़ना मत भूलेगा और यह बैच भी आपको प्लस पर ही मिलने वाला है यह मेरी यूटूब क्लास का सेड्यूल है वाइफाइ स्टडी 2.2 बर जूड़ सकते हो मेरे साथ डेली एक बजे वाइफाइ स्टूडिय बर जूड़ सकते हो सुबह के ग्यारा बजे आने क्लास हमारी तीन बजे होती है डेली है मैं यहां पर मिलती है सभी यूटूब क्लास की पीडिया जूड़ना मत भूलेगा इस टेलिग्राम चैनल से कहीं अगर लग रहा है इन एफ्रोप्रियेट कंटेंट यूज करें तो आप रिपोट कर सकते हो आपको प्राइज जीतने नो बजे आप लोगों के लिए वाई-फाइ स्टेडि के में चैनल पर क्लास लेकर आ रहा हूं वाई-फाइ स्टेडि के में चैनल पर जिस पर हम लोग क्या करेंगे ट्रिगनोमेटरी के वो सवाल जो एंटी-पी-सी टी-बी-टी-वन में आई हुए कोश्चन्स है तो जूड़ना मत बूलेगा सुबह नो बजे जब तक लिए आप अपना ख्याल रखेगा